हाईवे पे ट्रेवल कर रहा है दुपहर का टाइन था और वो अपने मज़े में अपनी धुन में गाड़ी चला रहा था आगे एक पुल था जिसके नीचे नदी थी जब वो आदमी पुल क्रॉस कर रहा था तो अचानक उसको लगा कि गाड़ी चलाने में कुछ दिक्कत हो रही है उसको अंदाजा हो गया था कि गाड़ी का कोई ना कोई टाइर तो पंक्चर हुआ है उसने उसी वक्त गाड़ी साइड पे लगाई उतर के देखा कि लेफ्ट साइड का पीछे वाला टाइर पंक्चर हो गया अब वो बंदा थोड़ा परेशान के इतनी तेज धूप में मुझे टाइर बदलना पड़ेगा खैप जो भी कर लो टाइर तो चेंज करना ही पड़ेगा उसने गाड़ी में से जैक निकाला जैक को फिट किया उसके बाद टाइर के बोल्ट्स खोले और उनको एक साइड में रख दिया अब वो टायर को निकालने लगा, उसने जोर लगाया, छटके से पीछे खीचा, इसी दुरान उसका पाउन बोल्ट्स पे लगा और चारो बोल्ट नदी में गिर गए अब वो बंदा भ्यंकर वारा परेशान, टेंशन में, स्ट्रेस में, अब क्या होगा, अब मैं टायर नहीं चेंज कर पाउंगा, मैं कैसे आगे बढ़ूँगा, मुझे जहां पहुंचना है, कैसे पहुंचना है, कितना लेट हो गया हूँ, इतनी गर्मी में, कोई दूर दू चुके है, और वो आगे नहीं जा सकता, अब ये बंदा परेशानी में साइड में खड़ा, काफी दिर निकल चुकी, अब सामने से उसको नजर आता है, एक किसान आ रहा हूँ, इस सोच रहा होता है, इससे मदद मांगू, ना मांगू, ये क्या मदद कर पाएगा मेरी, पास-पास तोई मेकैनिक नहीं है, तू भी क्या मेरी मदद करेगा, वो किसान समझ गया कि गर्मी और परेशानी की वज़े से ये बंदा गुस्से में है, किसान मुस्कुराता है, और कहता है किसाब यहां से 10 किलोमेटर दूर एक मेकैनिक है, जिसके पास आपको गाड़ी क समान मिल जाएगा, और वहाँ जाने के लिए आप एक काम कर सकते हो, आप अपनी गाड़ी के बाकी के तीनों टायर का एक एक बोल्ट निकाल कर इस टायर में लगा लो, और फिर धीरे धीरे गाड़ी चला कर वहाँ तक चले जाओ, आपका काम हो जाएगा, वो आदमी हेरान रहा गया, उसका गुस्टा एकदम शांत हो गया, कि तब भाई साथ, जिस प्रॉब्लम से मैं आदे गंटे से जूज रहा था, इसने कितनी असानी से उसका solution दे दिया, उसने किसान को बोला, sorry यार मैं गुस्टे में था, लेकि तुझे इतनी जल्दी solution कैसे मिल गया, पहले ये पराल्म होई थी कि कभी से आड़े साथ, जिसान मुस्कुरायार और कहता है ऐसा कुछ नहीं है, एक ही फरक है, कि आप उस परिस्तिती में, अपनी परिशानी के बारे में सोच रहते हैं, मैं उसी परिस्तिती में हल के बारे में सोच रहा था, तो दोस्तोर यहां तो आपका दिमाग हर डूढने में जाएगा ना कि परिशानी डूढने में। प्रॉब्लम सोचके रुप नहीं गए, बैट नहीं गए। महात्मा गांदी, भगत सिंग, चंदर शेकर अजाथ, सुभाष चंदर बॉस और ऐसे कई नाम। इन लोगों ने प्रॉब्लम पे फोकस नहीं किया, हम तो गुलाम है, हम तो स्लेव हैं, गुलाम ही में रहना पड़ेगा। इन्होंने सलूइशन पे फोकस किया कि कैसे देश को अजाद कर सकते हैं। एक और नाम जो मैं आपको बताना चाहूँगा, जिसकी आवाज मैं अभी से सुन पा रहा हूँ, वो है तुम। तुमारी आवाज कि तुम प्रॉब्लम औरियेंटेड नहीं, सलूइशन औरियेंटेड हो। आज से सलूइशन औरियेंटेड हो। प्रॉब्लम हर जगा आएंगी, बिजनस में आएंगी, पढ़ाई में आएंगी, रिलेशन में आएंगी, लेकिन जो लोग प्रॉब्लम औरियेंटेड होते हैं, उनको परिशानी के इलावा कुछ नहीं दिखता, परिशानी की वज़े से दिमाग चलता नहीं, हिम्मत और जड़ जाती है, वो संजु मूवी में गाना था ना, इन गर्दिशों के बादल पे चड़के, वक्त का गिरिबान पकड़के, पूछना है जीत का पता, कर हर मैदान फते, अगर आपको भी हर मैदान को फते करना है, तो ये बात याद रखना कि आपको प्रॉब्लम औरिये सल्यूशन औरियेंटेट बढ़ना है, हिम्मत तोड़नी नहीं, हिम्मत बढ़ानी है, हर बार फोकस सल्यूशन पे करना है, प्रॉब्लम की वज़े से रुखना है, स्टे ब्लेस्ट, स्टे इंस्पारेट, एंद लाव्यों।